एक तगड़ा फीचर्स इस कैमरे में दिया हुआ है और मैं बस सोच रहा था कि शायद ये इस कैमरे में नहीं आएगा दोस्तों, और वो जो फीचर्स है ना, एंड मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज हूँ। नमस्कार दोस्तों अगर आपने मेरा लास्ट वाला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि पैनासोनिक ग्लोबल स्पेशली 4 जनवरी को कुछ अनाउंसमेंट करने वाला है, मैंने आपको ये भी बताया था कि मैंने जो भी फीचर्स आपके साथ शेयर किए कहीं ना कहीं वो अप एंड डाउन हो सकते हैं। और अगर आपने 4 जनवरी को पैनासोनिक लाइव स्ट्रीमिंग में अगर आपने देखा होगा, जहां पे पैनासोनिक ने अपने नए launch model Panasonic S5 Mark II के बारे में जो फीचर्स थे ना वो पूरा फ्लैश कर दिया है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक डिटेल रिव्यू शेयर करने जा रहा हूँ, जहां पे जो उसके फीचर्स थे ना 100% फ्लैश हो चुके हैं और वो आपके साथ मैं शेयर करना चाह रहा हूँ। बट उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, जहाँ मैं आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ, वहाँ पर भी मैं कुछ टिप्स, ट्रिक्स, सेटिंग्स, इंफॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करता रहता हूँ। अगर आपने वहाँ मुझे फॉलो नहीं किया इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर ले, साथ ही आप मुझे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि कोई भी वीडियो आपसे दोस्तों मिस ना हो जाए। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फाइनली दोस्तों, जो एक चैलेंज था ना इस कैमरे में, अक्सर जो यूज़र को एक प्रॉब्लम्स थी फोकस कि इसमें यार हाइब्रिड AF नहीं है, इसमें यार कंट्रास्ट AF है, बट कहीं ना कहीं हमें थोड़ा सा लूज़ हो जाता है फोकस, उस चीज़ को बिल्कुल ही रिमूव्ड कर दिया है Panasonic S5 Mark II में। फर्स्ट टाइम उसका एक ऐसा कैमरा इंट्रोड्यूस किया है पैनासोनिक ने, जहां पे आप कह सकते हैं कि यार ये जो कैमरा है ना एक हाइब्रिड कैमरा है, हाइब्रिड ऑटो फोकस सिस्टम वाला कैमरा है। इस कैमरे में finally face detect auto focus system को दे दिया गया है। यार अब जो पैनासोनिक यूज़र है ना वो तो खुश तो बहुत हो रहे होंगे, और उन लोग जो प्लान कर रहे थे इस कैमरे को परचेज करने के बारे में, वेट कर रहे थे इस दिन का यार कि जो नया मॉडल लॉन्च हो रहा है, मे बी उनको ये उम्मीद तो थी कि जो मॉडल वो लॉन्च कर रहे हैं कुछ एडवांस, कुछ ना कुछ नया इसमें आपको देखने को मिलेगा, एंड वो इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। एक complete face detect auto focus system को उन्होंने लॉन्च कर दिया है Panasonic S5 Mark II कैमरे के साथ। आइए जानते हैं दोस्तों कि इस कैमरे में क्या क्या स्पेशल फीचर्स आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ इंटरनल फीचर्स के बारे में, और साथ ही हम जो यूज़र इंटरफेस है वहाँ से शुरू करते हैं और बात करते हैं बॉडी एंड डिज़ाइन के बारे में। एंड स्टार्टिंग से ही जो पैनासोनिक जो बॉडी प्रोवाइड कर रही है, जो हैंडलिंग प्रोवाइड कर रही है, ग्रिप प्रोवाइड कर रही है ना, वो बहुत ज़्यादा औसम है। मैंने बहुत सारे Panasonic जो कैमरे हैं ना उनको हैंडल किया है, जो उनका ग्रिप है ना काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, body and design compact and light weight भी होता है। सेम यहाँ पे जो Panasonic S5 Mark II में जो बॉडी एंड डिज़ाइन दिया गया है वो ज़्यादा चेंज में नहीं है। यहाँ सबसे पहले हम बात करें उसके बॉडी एंड डिज़ाइन के बारे में, अगर मैं कंपेयर करता हूँ फर्स्ट S5 model से तो ज़्यादा आपको डिफरेंस नहीं देखने को मिलेंगे, काफ़ी माइनर से आपको यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिले। दो तीन चीज़ें हैं जो आपको मैं आगे बताऊँगा। तो दोस्तों जैसे मैंने बताया कि बॉडी बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है, अगर कंपेयर करें S5 या फिर उससे नीचे मॉडल से काफ़ी कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है, सिवाय S1 को छोड़ के वो मुझे थोड़ा सा बल्कि लगता है, थोड़ा सा भारी है वो कैमरा। बट इस कैमरे की बात करें तो ये S5 की तरह काफ़ी कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है दोस्तों। और जैसे ही हमारे स्टोर पे पहला यूनिट आएगा और पहला यूनिट जो भी हमारे भाई फोटोग्राफर भाई लेंगे उसके साथ एक अच्छा सा एक हैंड ऑन रिव्यू आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ ही साथ आपको मैं बताऊंगा। एंड क्योंकि है ना कैमरा जब हमारे पास होता है ना तो कुछ अलग ही फीलिंग होती है उसको शेयर करने के, उसके फीचर्स को समझाने के, उसका रिव्यू देने का। तो जल्द ही वीडियो इस चैनल पे भी आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। दोनों ही बॉडी में एक बहुत बड़ा अंतर आपको ये भी देखने को मिलता है दोस्तों कि जो हमारा S5 Mark II camera है यहाँ पे आपको मिलता है फुल साइज़ का HDMI cable port, जिसकी मदद से आप 14+ डायनेमिक रेंज, इसको मैं वीडियो सेक्शन में कवर करूँ तो अच्छा है, मतलब एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट दिया गया है, खासकर वीडियोग्राफर, सिनेमेटोग्राफर, डॉक्यूमेंट्री शूट करते हैं, ठीक है, आउटडोर शूट करते हैं, उनके लिए वीडियोग्राफी के लिए खासकर ये बहुत ही प्लस पॉइंट दिया हुआ है कि इसमें फुल साइज का HDMI port दिया हुआ है दोस्तों। साथ ही दोस्तों कैमरा में टाइप C port भी दिया हुआ है, मींस जब आप अपने कैमरे को ऑपरेट करेंगे तब आप पावर डिलीवर कर सकते हैं, मींस कैमरे को ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑन कंडीशन में भी पावर सप्लाई करेगा। साथ ही साथ यहाँ पे मैं बात करूँ SD card के बारे में, SD slot के बारे में, तो यहाँ पे आपको दो स्लॉट के ऑप्शन देखने को मिलते हैं और दोनों ही UHS second high speed card को सपोर्ट करते हैं। और ये आपको कहाँ बेनिफिशियल होगा, कहाँ बेनिफिट मिलेगा, जब भी आप एक हाई रेजोल्यूशन को शूट करेंगे तो एक हाई स्पीड वाला कार्ड की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और दोनों ही स्लॉट में आपको UHS 2 का सपोर्ट मिलता है, हाई स्पीड कार्ड का सपोर्ट मिलता है। फाइनली दोस्तों अब बारी है सबसे बड़े अपडेट्स को लेके कि जो यूज़र सोच रहे थे, जिसका वेट कर रहे थे, एंड फाइनली एक brand new auto focus system को इसमें ऐड किया गया है। और ये हमारे जो Panasonic है ना वो S5 Mark II में फर्स्ट टाइम इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, जो है दोस्तों इसका face detect auto focus system. और देखा जाए तो यार ये बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है, क्योंकि जो यूज़र थे, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि Panasonic S5 camera बुरा है, उसका ऑटो फोकस बुरा, बट कहीं ना कहीं कहीं ना कुछ कंडीशन में वो ऑटो फोकस छोड़ता है। अगर मैं कंपेयर करूँ अदर ब्रांड से जहाँ पे ऑटो फोकस वर्किंग करता है, क्योंकि अदर ब्रांड्स के जो सेंसर है ना वो एक hybrid face detect auto focus sensor है, बट फाइनली जो कर दिखाया Panasonic ने, इस कैमरे में भी आपको मिलता है फेस डिटेक्ट ऑटो फोकस, बिल्कुल brand new face detect auto focus system. अब दोस्तों जो लोग प्लान कर रहे थे, जो होल्ड कर रखे थे, अपने आप को वेट कर रहे थे कि यार कब कैमरा वो आएगा, कब हम हैंड ऑन रिव्यू लेंगे, उसका परफॉर्मेंस देखेंगे, तो दोस्तों देखिए आने में तो थोड़ा समय लग जाएगा, 2 से 3 महीने के बीच में जो ड्यूरेशन होता है वो आने में समय लग सकता है। बट क्या है कि कैमरा जिन्होंने होल्ड कर रखा था, वेट कर रहे थे ना, उनके लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज़ आ गया है। और जैसे कि मैंने लास्ट वाले वीडियो में आपको बताया ही था दोस्तों कि इसके ऑटो फोकस पॉइंट्स में भी बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। हो सकता है कि इम्प्रूवमेंट आए, तो फाइनली आया है। यहाँ पे आपको जो ऑटो फोकस पॉइंट्स मिलते हैं ना, डबल से भी ज़्यादा मिलते हैं। 779 ऑटो फोकस पॉइंट्स दिए गए हैं, जो बहुत ज़्यादा फास्ट और बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। मैं दिन भर में यही वीडियो देख रहा था, मैं देख रहा था अलग अलग यूट्यूबर्स की, ज़्यादातर ऐसे यूट्यूबर्स को दिया गया है जो स्पेशली उनके लॉन्चिंग में बुलाया गया था, उनको यूनिट दिया गया है कि आप इसको टेस्टिंग कीजिए और आपकी अपनी अपनी राय बताइए। मैंने बहुत से लोगों का वीडियो देखा है और बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव उसके ऑटो फोकस सिस्टम से कि कमाल है, मतलब बहुत बढ़िया ऑटो फोकस वर्किंग कर रहा है दोस्तों। अब बात करते हैं मेगापिक्सल के बारे में, तो कैमरा 24.2 मेगापिक्सल का सीमोस सेंसर है और एक बिल्कुल ब्रांड न्यू जनरेशन का सेंसर है दोस्तों। और इसको देखिए नए जनरेशन का है, सिर्फ सेंसर ही नहीं, ठीक है। अगर हम किसी भी चीज़ को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, कोई नई टेक्नोलॉजी डाल रहे हैं, तो हमें सिर्फ सेंसर पर डिपेंड नहीं करना, ठीक है। आप फेस डिटेक्शन लाए हैं तो आप प्रोसेसर भी आपको नया लाना पड़ेगा, जो इसका इंजन है वो भी आपको नया ही डेवलप करना पड़ेगा, अदरवाइज कैमरे में कोई भी चेंजमेंट आपको नहीं देखने को मिलेगा। खासकर इस कैमरे में आपको फेस डिटेक्ट AF system मिलता है, मीन्स इसका जो प्रोसेसर है ना, जो इसका इंजन है ना, वो भी आपको बिल्कुल नया देखने को मिलेगा। जो इसका इंजन, जो इसका प्रोसेसर आया है ना, वो बिल्कुल न्यू टेक्नोलॉजी का आया और यहाँ पे आपको L² technology को इस कैमरे में इंट्रोड्यूस किया गया। और ये फर्स्ट कैमरा है Panasonic का जहाँ पे ये L² technology को इंट्रोड्यूस किया गया और बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। ये तभी पॉसिबल हो पाया है कि जो इसका नया जो ऑटो फोकस सिस्टम आया है ना, उसकी वजह से। और आगे अगर मैं बात करूंगा वीडियो रेजोल्यूशन की, वीडियो परफॉर्मेंस की, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इसके नए प्रोसेसर की। हम अगर पुराने प्रोसेसर के साथ काम करते तो शायद हम अपने कैमरे को इतना हाई स्पीड नहीं बना पाते, हम अपने कैमरे का जो परफॉर्मेंस है इतने हाई लेवल तक नहीं पहुंचा पाते। तो एक इंजन, ठीक है, एक प्रोसेसर, एक ब्रांड न्यू प्रोसेसर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
समझने के लिए कि कैमरे का ऑटो फोकस एल्गोरिदम AI को समझने के लिए, उसको परफॉर्मेंस देने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। साथ ही दोस्तों इस कैमरे में आपको मिलता है ड्यूल नेटिव ISO का सपोर्ट। मैंने लास्ट वाले वीडियो में इसको कवर नहीं किया था, बट सोच रहा हूँ इसमें कवर करने के साथ थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर दूँ कि ड्यूल नेटिव ISO क्या होता है। हम बात करें पैनासोनिक कैमरे में जिसमें आपको ड्यूल नेटिव ISO का सपोर्ट मिलता है, ये ऐसा फीचर्स है ना, जब आप एक लो कंडीशन में, लो सिचुएशन में आप जब हायर ISO को यूज़ करते हो, आप हायर ISO को बढ़ाते हो, ये ऑटोमेटिक स्विच हो जाता है ड्यूल नेटिव में, जहाँ पे आपको एक लो कंडीशन में भी अगर आप हाई ISO को यूज़ करते हो तो जो आपकी इमेज क्वालिटी है, जो आपका क्वालिटी है ना, वो लेस नहीं होता है, वो बहुत बढ़िया इमेज क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है दोस्तों। साथ ही दोस्तों इसमें वीलॉग का भी सपोर्ट है, जिसमें ड्यूल नेटिव ISO का सपोर्ट मिलेगा आपको, जो 640 से लेकर 4000 तक का ड्यूल नेटिव ISO का सपोर्ट है इसमें। तो इस न्यू टेक्नोलॉजी में आपको अगर बात करें इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन के बारे में तो बहुत ही ज़्यादा एडवांस है। यहाँ पे मैं बात करूँ ड्यूल IS की, जो सेकेंड जनरेशन था, जो 6.5 का स्टॉप इमेज स्टेबलाइजेशन आपको देता, बट यहाँ पे आपको बिल्कुल न्यू टेक्नोलॉजी मिलती है, जहाँ पे आप कह सकते हैं इसे एक्टिव इमेज बॉडी स्टेबलाइजेशन, जहाँ पे आपको जब भी आप मूविंग सब्जेक्ट्स कैप्चर करेंगे या मूवमेंट करेंगे, ठीक है, खासकर वीडियोग्राफर या फिर ब्लॉगर, जब आप ब्लॉग शूट करते हो, ठीक है, वॉकिंग करते हो, सेल्फ ब्लॉगिंग करते हो, तो वहाँ पे क्या होता है कि जो इसकी इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन है वो बहुत कमाल की मिलने वाली है, जिसको इन्होंने एक्टिव इमेज स्टेबलाइजेशन का भी नाम दिया है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों इसके कंटिन्यू ब्रश मोड के बारे में कि कैमरा कितना ज़्यादा हाई स्पीड है। यहाँ पे मैं बात करूँ 9 FPS की मैकेनिकल शटर है। अगर आप AFS में शूट करते तो 9 FPS का मिलेगा आपको मैकेनिकल स्पीड, और अगर बात करो AFC में कंटिन्यू शूट करते तो वहाँ पे ब्रश मोड जो मिलेगा आपको 7 FPS का ब्रश मोड मिलेगा। और बात करें इलेक्ट्रॉनिकल तो यार ये बहुत ज़्यादा फास्ट है। अगर मैं कंपेयर करूँ S5 से, उसमें इलेक्ट्रॉनिकल था बट बहुत ज़्यादा कम था। बट इस कैमरे की बात करें S5 Mark II की, तो यहाँ पे अगर आप AFS में शूट करते, AFC में शूट करते तो 30 FPS की कंटिन्यू शूट की स्पीड देखने को मिलती है, और ये फास्ट है बहुत। जहां आप फोटोग्राफी में वाइल्ड शूट या फिर स्पोर्ट्स फोटोग्राफी शूट कर सकते हो, ठीक है, आप बहुत हाई स्पीड शूटिंग करना चाहते हो तो यहाँ पे आप इस कैमरे के साथ भी पॉसिबल है वो चीज़ कर सकते हो आप। साथ ही दोस्तों इसमें एक बहुत ही बेहतरीन और फीचर्स को भी ऐड किया गया है। मींस जब आप फोटोग्राफी करना चाहते हो, नॉर्मली जो सेंसर है ना 24.2 मेगापिक्सल का सेंसर है, ठीक है, मतलब अगर आप शूट करते हो तो आपको इसका 24 मेगापिक्सल रेजोल्यूशन मिलेगा। बट इसमें एक फीचर्स दिया हुआ है जिसको आप कह सकते हो high resolution multi shot photography आप कह सकते हो इसको। जो यार फोटोग्राफी शूट करके देगा ना वो 96 MB megapixel की फोटोग्राफी शूट करके देगा, खासकर अगर आप लैंडस्केप शूट करते हो, ठीक है, आर्किटेक्चर आप शूट करते हो, फूड शूट करते हो, ठीक है, उसके बाद ज्वेलरी शूट करते हो, ऐसा शूट है आपका, तो एक हाई रेजोल्यूशन इमेज आपको चाहिए, तो वहाँ क्या करता है कि ये कैमरा आपको 96 मेगापिक्सल का हाई रेजोल्यूशन मल्टी शॉट भी आपको कैप्चर करके देता है। दोस्तों कैमरा EVF की बात करूँ तो यहाँ पे 3.68 मिलियन डॉट दिए हुए हैं, जिसमें आपको 120 और 60 रिफ्रेश रेट भी दिए हुए हैं। यार 3.68 मिलियन डॉट काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। हमारे Nikon Z6 II की बात करूँ जिसमें 3.68 मिलियन डॉट है, जो बहुत ज़्यादा ब्राइट है। साथ ही बात करें इसके LCD panel के बारे में, तो मैंने कहा था कि जो फीचर्स है ना वो अप एंड डाउन हो सकते हैं, तो सोच रहा था 3 एक्सेस आ रहा था, बट यहाँ पे आपको मिलता है vari angle full touch control, जिसमें रेजोल्यूशन की बात करूँ तो 1.84 मिलियन डॉट्स का रेजोल्यूशन दिया हुआ है दोस्तों। तो ये तो रही कुछ फोटोग्राफी से जुड़ी बातें, अगर कुछ रह गया होगा, कोई क्वेश्चन होगा तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट करके, तो उसका रिप्लाई मैं कर दूंगा। अब करते स्पेशल वीडियो फीचर्स के बारे में कि वीडियोग्राफी में हमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है। वीडियोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर, ब्लॉगर, अगर आप वेट कर रहे हैं कि यार क्या फीचर्स में देखने को मिलेगा, वो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। और सबसे बड़ा जो अपडेट है यहाँ पे वीडियो रेजोल्यूशन में, आप कैमरे में 6K की वीडियो शूट कर सकते हो 24, 25, 30p में, जिसमें आपको इंटरनली 420 10 बिट का सपोर्ट मिलेगा दोस्तों। इसमें आपको कोई भी क्रॉप नहीं देखने को मिलेगा, यहाँ पे पूरा सेंसर रीड आउट होगा। साथ ही आप 4K और सिनेमा 4K video भी शूट कर सकते हो। खासकर इंटरनली आपको इसमें 422 10 बिट का सपोर्ट है, स्पेशली 50 और 60p में शूट कर सकते हो। बट यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 4K और सिनेमा 4K, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, 4K और सिनेमा 4K में अगर आप शूट करते हैं 50 और 60 और इंटरनली अगर आप सेलेक्ट करते हो 422, तो इसमें आपको 1.5 का क्रॉप फैक्टर मिलेगा। मीन्स क्रॉप होके वो APS-C की तरह काम करेगा। बट यहाँ पे अगर आप 4K video, cinema 4K video को आप शूट करते हो 420 पे, तो यहाँ पे वो पूरा सेंसर रीड आउट होगा, जिसमें आपको कोई भी क्रॉप फैक्टर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों बात करें normal full HD video resolution को, तो देखिए यहाँ पे ना बहुत सारे रेजोल्यूशन के टाइप है। मैंने जब लिस्ट ओपन किया ना बहुत लंबा था, जिसमें यार अलग अलग फॉर्मेट में रेजोल्यूशन को बताया जा रहा था, बट मैं नॉर्मल बताना चाहता हूँ कि लोग इसी को यूज़ करेंगे। यहाँ पे बताऊँ normal full HD video resolution तो आपको 120p, 150, 60p का सपोर्ट मिलेगा। साथ ही स्लो मोशन की बात करें तो देखिए यहाँ पे 1:180 का स्लो मोशन है, मतलब 5x तक आप उसको स्लो कर सकते हो, जो कि इंटरनल 10 बीट पे आपको 420 का सपोर्ट मिलेगा। और एक बहुत ही गजब का फीचर्स, तगड़ा फीचर्स जो आपको इसमें देखने को मिलता है, बहुत ही इंप्रेसिव फीचर्स है। खासकर जो सिनेमाटोग्राफर होते हैं वो क्या करते हैं कि वो अपने वीडियो को शूट करते हैं, उसके बाद सिस्टम पे पोस्ट प्रोडक्शन पे उसको क्या करते हैं, एडिट करते हैं, लट सप्लाई करते हैं। बट इस कैमरे पे वो रियल टाइम लट्स को यूज़ कर सकते हो। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि अगर आप रियल टाइम लट्स को यूज़ करते हो, जिसमें अगर मैं बात करूँ 1 2 3 ऐसे 10 लट्स को आप लोड करके उसमें अप्लाई भी कर सकते हो। इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा जो वीडियोग्राफर सिनेमाटोग्राफर को कि उनको जो पोस्ट प्रोडक्शन है ना वो थोड़ा कम करना पड़ेगा, जिससे कि जो आपको वीडियो की क्वालिटी होगी वो बरकरार रहेगी। अगर आप इन कैमरा अप्लाई करते हो, रिकॉर्ड करते हो, तो वहाँ पे सिस्टम पे उसको कम एडिट करना पड़ेगा, डिटेल बरकरार रहेगा। तो ये बहुत बढ़िया है। रियल टाइम लट सप्लाई, ये एक बेहतरीन और इम्प्रेसिव फीचर्स है दोस्तों। दोस्तों अगर आप इन सभी फीचर्स को अगर देखते हो, नोटिस करते हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको ये सारे फीचर्स कैसे लगे। हो सकता है कुछ ना कुछ मैं छोड़ते जा रहा हूँ, क्योंकि यार इतनी सारी चीज़ों को कवर करना बड़ी मुश्किल होता है। और एक यूज़र, एक फोटोग्राफर, एक वीडियोग्राफर उतना ही यूज़ करता है ना जो एक हाईलाइटेड होता है, ठीक है। कैमरे में बहुत लंबी लिस्ट होती है दोस्तों और कोई 100% यूज़ नहीं करता है। उनको मैनुअल पे प्रोफाइल, उनको वाइट बैलेंस, उनको कैल्विन, ये सब चाहिए होता है। कुछ सेटिंग्स और अप्लाई कर देते हैं और शूट करने निकल जाते हैं। मतलब इतनी लंबा लिस्ट होता है, कुछ ना कुछ स्पेशल दिया होता है। तो कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कैसा लगा आपको। मेरे तरफ से जो जितना भी फीचर्स है ना बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फीचर इस कैमरे में दिया हुआ है। और इसके बाद दोस्तों एक तगड़ा फीचर्स इस कैमरे में दिया हुआ है और मैं बस सोच रहा था कि शायद ये इस कैमरे में नहीं आएगा दोस्तों, और वो जो फीचर्स है ना, एंड मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो गया हूँ, इस फीचर्स को इस कैमरे में ऐड कर दिया गया। जबकि मैं कह रहा था कि शायद इस कैमरे में नहीं ऐड होगा। इसका जो दूसरा मॉडल होगा ना वो S5 Mark II X, उस कैमरे में इस फीचर्स को एड ऑन करेंगे। बट फाइनली दोस्तों इस कैमरे में भी आपको मिल जाता है हीट सिंक फैन। एंड मैं जब इस कल लाइव में देख रहा था तो मैंने देखा, मैंने उसको देखते हुए बोला वाह, कि खासकर जो प्रॉब्लम्स है ना एक सिनेमाटोग्राफी, वीडियोग्राफी जो आप शूट करते हो, खासकर गर्मियों के दिन में ये बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है उनको कि यार कंटिन्यू रिकॉर्डिंग हम करते हैं, ठीक है। ऐसे विंटर में तो देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन गर्मियों के टाइम में ना जब आप कंटिन्यू शूट करते हो तो यार ये चीज़ प्रॉब्लम है ही है हर मिररलेस कैमरे में, हीट हो जाता है, मैसेज आ जाता है कि यार बंद कीजिए ना तो मैं डेड होने वाला हूँ। तो इस चीज़ को कम करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए और एक बजट फ्रेंडली कैमरा बनाने के लिए तो इसमें जो इंक्लूड किया गया ना हीट सिंक फ़ैन को इंक्लूड किया गया है। वैसे ये दो जगह से आपको दिखेगा स्पेस जहाँ से एयर निकलेगा। एक अगर बात करें आपको एक लेफ़्ट साइड में दिख जाएगा डायल के पास, ठीक है, जस्ट यहाँ पे दिख जाएगा। और एक दिख जाएगा जहाँ पे आप ऊपर जो जहाँ फ्लैशेज होती है, जहाँ पे नाम लिखा होता है, लोगो होता है, जैसे उसके नीचे साइड में भी एक दिया हुआ स्पेस जहाँ से हीट एयर निकलेगा। तो एक बहुत ही बढ़िया तकड़ा फीचर इसमें इंक्लूड किया गया है, खासकर वीडियोग्राफर, ब्लॉगर, सिनेमाटोग्राफर जो कंटिन्यू शूट करते हैं उनके लिए नो टेंशन फ्री चीज़ कि आप कंटिन्यू शूट कीजिए। अच्छा, मैं कह सकता हूँ कि यार अगर हम शूट करते हैं तो 100% नहीं, जिन कैमरों में है ही नहीं तो उनकी क्या ही बात करें, बट जिसमें है काम के लिए दिए गए ना, वो काम करेगा। अगर एक कैमरा हीट होता है तो उसको कहीं ना कहीं 50, 60, 70% तो कूल करेगा ना। अगर कंपेयर करें जिसमें नहीं है उसके हिसाब से अच्छा काम करेगा ना, ज़्यादा काम करेगा। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है। और अगर थोड़ा सा इस पर और थोड़ा चर्चा मैं करना चाहूँ, देखिए ये कैमरे ना डिज़ाइन किए गए स्पेशली वेडिंग के लिए। और अगर मैं बात करूँ वेडिंग्स पे हम छोटे छोटे क्लिप्स को ऐड करते हैं एक स्टोरी क्रिएट करने के लिए। तो देखिए अगर आप कंटिन्यू ऑपरेट कर रहे हैं कि आपने यार रिकॉर्डिंग बटन दबा दिया, भाई भैया बैठ गए, को लोग आ रहे जा रहे हैं, ठीक है, कोई भी एक्शन नहीं हो रहा है, कैमरा ऑन है, तो ये चीज़ों के लिए नहीं है। क्लिप्स बनाइए, ठीक है, जब ज़रूरत नहीं है, 2-4 मिनट फ्री है, कैमरा ऑफ कर दीजिए, ठीक है। बट ऐसे कंडीशन में भी जब यहाँ पे आप इवेंट शूट करते हैं, जहाँ पे आप स्पीच शूट करते हैं, कई जगह होते लोग यूज़ करते हैं, बट उनके लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। या फिर जहाँ आउटडोर शूट करने जाते हैं, कंटिन्यू किसी ना किसी काम के लिए आप इसको ऑपरेट करते हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। और मेरे हिसाब से बहुत तगड़ा फीचर्स दिया हुआ इस प्राइस रेंज में Panasonic ने। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बैटरी बैकअप्स के बारे में। तो BLK 22 battery है, 2200 mAh की बैटरी है। और यहाँ पे वन टाइम शॉट की बात करूँ तो 370 शॉट्स है। ये बहुत कम नंबर है दोस्तों एक फ़ोटोग्राफ़र के लिए। अगर वो कैमरे को बैटरी को चार्ज करता है और वो प्रोग्राम पे जाता है तो उसके लिए दो बैटरी या हो सकता है तीसरी बैटरी भी उसको लेनी पड़े। 370 शॉट्स अब देखते देखते निकल जाते हैं और हमारा कैमरा ऑन और बाकी प्रोसेस में भी और भी बैटरी डिक्रीज़ होती है दोस्तों। तो कोई अच्छा नंबर नहीं है एक फ़ोटोग्राफ़र के लिए। बट अगले फीचर से मैं थोड़ा हैरान भी इसलिए हूँ कि इसमें एक ऐसा सेवर मोड दिया हुआ है, वैसे बिना देखे ना अब मुझे सच में इसमें यकीन नहीं होगा कि आप EVF के साथ, ठीक है, एक पावर सेविंग मोड भी दिया हुआ है जो EVF के साथ 1200 शॉट तक फोटोग्राफी शूट कर सकते, क्लिक कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा नंबर है एक फोटोग्राफर के लिए। तो देखते हैं आता है तब देखेंगे इस फीचर्स को कैसा है दोस्तों। कैमरे में आपको दोस्तों फुल HDMI का आउटपुट मिलता है, जिसके साथ आप प्रोरेस जैसे वीडियो को आप शूट कर सकते हो, जिसमें आपको 422 एंड 422 HQ का भी आपको सपोर्ट मिलेगा। साथ ही अगर मैं डायनेमिक रेंज की बात करूं, जहां पे आपको 14 प्लस की डायनेमिक रेंज मिलेगी दोस्तों।
एक लास्ट वीडियो क्लिप भी था दोस्तों जिसमें कुछ और भी इन्फॉर्मेशन आपके लिए थी, बट वो पता नहीं क्यों एरर शो हो रहा है, कॉपी नहीं हो पा रहा है, इस वजह से थोड़ा ऐसा पैटर्न बनाना पड़ा मुझे। और वीडियो बहुत लंबा भी हो गया है, बट क्या है ना दोस्तों, सोच रहा था थोड़ा डिटेल वीडियो आपके लिए शेयर करूँ, इस वजह से थोड़ा लंबा भी हो गया है। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी आपकी इंक्वायरी होगी तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लेना। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताना, अपने दोस्तों का शेयर कर देना और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेना। चैनल पे अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। चलिए दोस्तों, एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।